दोस्तों बात करें ना तो पिछले कुछ दिनों में जितने भी फोन लॉन्च हो रहे हैं ना, जितने भी 15,000 रुपए कीमत के हैं ना, सबके अंदर आपको एक HD+ display देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें realme के फोन जो लेटेस्ट लॉन्च हुए, या फिर बात करें कल जो लॉन्च हुआ था मोटोरोला का मोटो G9, या फिर अगर आज दो फोन लॉन्च हुए जैसे कि अगर हम बात करें Nokia के 5.3 की और जिसकी इस वीडियो में बात करने वाले Oppo के A53 की, उनके अंदर भी आपको HD display देखने को मिलता है। यार लग रहा है कि डिस्प्ले के ऊपर कोई कॉन्सेंट्रेट कर ही नहीं रहा और सभी के सभी फोन की कीमत पहले से ज्यादा जाती जा रही है। और यहाँ पे बात करें खास तौर पे Oppo के A53 की, तो वो भी लग रहा है एक ऑफलाइन फोकस फोन है, लेकिन ऑफलाइन के हिसाब से भी उसका जो प्राइस है ना वो ज्यादा हो गया है। चलिए आज इस वीडियो में Oppo के बारे में बात करते हैं, फिर बाद में कुछ और फोन्स के बारे में बताऊंगा, तो पूरा वीडियो एंड तक देखना और हो सके तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर कोई Oppo का फोन लेने वाला है तो खास तौर पर बात बता देता हूँ। लेकिन चलिए सबसे पहले बात करते हैं Oppo A53 के बारे में। इस फोन की जो कीमत है 4 GB RAM 64 GB वाले मॉडल की 13,000 है, 15,500 यानी कि 15,500 रुपए 6 GB RAM 128 GB वाली कीमत। अब आप कीमत और रैम और स्टोरेज ध्यान में रखना। अब बताता हूँ आखिर आपको इस फोन के अंदर देखने को क्या मिल रहा है। तो सबसे पहले कुछ अच्छी बात है, 5000 mAh की बैटरी, 18 वॉट की चार्जिंग है, 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले। लेकिन 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले पता है ये HD+ display. खैर इसी के साथ ही इसके अंदर चिपसेट है ना वो Snapdragon 460 chipset, dual SIM plus micro SD card का स्लॉट देखने को मिलता है, प्लास्टिक डिजाइन देखने को मिलता है आपको इस फोन के अंदर। और तो और इस फोन के अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, जो कि एक अच्छी चीज आपको देखने को मिलती है। और कलर OS 7.2 के साथ आता है। तो ओवरऑल बात करें तो काफी सारे फीचर्स इसने पैक करे, लेकिन फीचर्स के हिसाब से जिस प्राइस पॉइंट पे आए ना उसके हिसाब से बहुत ज्यादा ओवर प्राइस्ड है। अब मैं आपको यहाँ पे क्लियरली एक्सप्लेन कर देता हूँ। स्नैपड्रैगन 460 चिपसेट आता है। ये चिपसेट है ना स्नैपड्रैगन 662 के साथ ही इन्होंने रिलीज किया था। इस चिपसेट के अंदर आपको नाविक का सपोर्ट देखने को मिलता है, पर नाविक का इंप्लीमेंटेशन इस फोन के अंदर अभी नहीं किया गया है, ये आपको बात बता देता हूँ। और ऑब्वियसली ये जो चिपसेट है ना ये बेसिकली बनाया गया एंट्री लेवल फोन्स के लिए। एंट्री लेवल आप समझ सकते हो, ये उन फोन्स के लिए बनाई है जिन फोन की कीमत 10,000 या उससे कम होती है। अगर कोई फोन 10,000 या उससे कम कीमत में आ रहा है, उसमें स्नैपड्रैगन 460 है, तो ये चीज जस्टिफाइबल होती है कि हाँ उसमें हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन 13,000 या 15,000 रुपीस के अंदर 460 चिपसेट को हम जस्टिफाई नहीं कर सकते। एक बात को यहाँ पे मैं स्नैपड्रैगन 665 को भी जस्टिफाई कर लूँ यहाँ पे कि उसके अंदर आपको फुल HD screen और स्नैपड्रैगन 665 की बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है, जैसा हमें Nokia के 5.3 में देखने को मिल रहा है। अब Nokia के पीछे जस्टिफिकेशन हम ये दे सकते हैं कि आपको एक स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिल रहा है जो यहाँ देखने को नहीं मिलता। Nokia भले ये HD screen दे, लेकिन Nokia का जो ब्रांड नेम है ना वो वहां पे काम में आ रहा है। लेकिन यहाँ पे देखा जाए ना तो एक अंडर पावर प्रोसेसर देखने को मिल रहा और ऊपर से आपको एक क्लीन UI भी देखने को नहीं मिल रहा। अब लोगों का इस पे लॉजिक रहता है कि ऑफलाइन में फोन बेच रहा है, ऑनलाइन से इसे हम कंपेयर नहीं कर सकते। वेल डेफिनेटली हम इसे ऑनलाइन से कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन ऑफलाइन के हिसाब से भी फोन की जो लॉन्च की जो कीमत है वो ज्यादा रहती है।
और ऑफलाइन की खास बात बता देना चाहता हूँ, ऑफलाइन में रहते कोई महंगा फ़ोन जब लॉन्च होता है ना तो आगे चल के उसकी कीमत कम हो जाती है। अब इस फ़ोन की कीमत कम हो तब भी मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा, लेकिन मैं आपसे इसे कहूँगा कि कोई अगर ऑफलाइन में अगर फ़ोन लेने वाला है ना तो इस फ़ोन के ऊपर जाने की बजाय ऑफलाइन में वो दूसरे फ़ोन्स देखे, और ख़ास तौर पर अगर Oppo vivo का ही फ़ोन लेना है तो मैं सजेस्ट करूँगा कोई पुराना फ़ोन देखे जो 6-8 महीने साल भर पुराना है, उस जिसकी कीमत पहले ज़्यादा थी 15-20 हज़ार थी, वो अगर आपको बिलो 15,000 में मिल रहा है सारे डिस्काउंट वगैरह मिला के, तो ही आप उस पर जाएं। ये सिर्फ एक स्पेशल केस है, किसी को सिर्फ ऑफलाइन में Oppo vivo का फ़ोन खरीदना है। और अगर किसी को अगर Oppo vivo का फ़ोन खरीदना ही नहीं है तो ऑब्वियसली नॉन चाइनीज में आपको एक Nokia का ऑप्शन मिल गया रिसेंटली। खैर अगर उससे भी बेटर ऑप्शन चाहिए तो Nokia की जगह आपको यहाँ Samsung का M21 देखने को मिल सकता है अराउंड 15,000 रुपीज़ की कीमत में। कभी कभी सेल के अंदर इसकी कीमत और भी ज़्यादा कम हो जाती है, वो भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है उस प्राइस सेगमेंट के अंदर। जी हाँ, मतलब एक नॉन चाइनीज़ फ़ोन भी हो गया और आपको एक Samsung का फ़ोन देखने को मिलेगा। और किसी को स्टॉक एंड्रॉइड चाहिए तो Nokia का भी एक फ़ोन आ गया। तो देखा है तो मार्केट में वैरायटी बहुत है। और यहाँ पे मैंने सिर्फ अभी नॉन चाइनीज़ की बात करी है, अगर मैं चाइनीज़ फ़ोन्स के ऊपर आ गया जैसे कि ओरिजिनल realme, Redmi, Poco, फिर तो आप जानते हो यार कहानी कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। तो ओवरऑल कहने का मतलब यह कि Oppo ने एक ऐसा काम किया है जहां पे लग रहा है जबरदस्ती इस फोन को बनाया गया और इस फोन की कीमत इतनी रखी गई है। और जो बेसिक्स है ना, कुछ चीजें सही करिए कुछ चीजें नहीं करी है। अगर इस फोन में एक फुल HD+ display होता, एक अच्छा चिपसेट अगर होता, तो शायद इसकी कीमत हम जस्टिफाई कर सकते कि हाँ ठीक है चलो बिलो 15,000 का फोन है, ऑफलाइन फोन है, थोड़ा सा महंगा है, लेकिन हाँ आपको प्रोसेसर थोड़ा सा अच्छा देखने को मिल गया, एक फुल HD display देखने को मिल गया। यहाँ पे कमी हो रही है। तो यार ये बात आपको देखने वाली बात है। तो ओवरऑल बात करें तो मैं यार खुद भी मेरे को लगता है कि जो Oppo है ना वो काफ़ी ज़्यादा अभी के समय ओवर प्राइस ब्रांड है। फ्लैगशिप में वो अच्छा काम करते हैं, लेकिन फ्लैगशिप फोन्स की जो कीमत होती है वो बहुत ज़्यादा रहती है। बस उसका फ़ायदा रहता है कि फ्लैगशिप की जो टेक्नोलॉजी रहती है ना वो आगे चल के realme, oneplus में कहीं ना कहीं घूमते हुए हमें थोड़े कम प्राइस में देखने को मिल जाती है, जो कि आप देख सकते हैं आने वाले समय में कुछ ऐसे कमाल के फ़ोन आने वाले हैं जिसमें आपको Oppo की ही टेक्नोलॉजी काफ़ी कम प्राइस में देखने को मिलेगी। ये एक बात मैं आपको बता सकता हूँ, सिर्फ एक यही एक अच्छी चीज़ लगती है। बाकी अगर फ़ोन बेचने पर इसकी बात आती है तो यार मार्केट में ज़्यादातर जो लोग हैं ना वो Oppo के फ़ोन इतना खरीदना पसंद भी नहीं करते और Oppo की मार्केट में इतनी बड़ी ब्रांड वैल्यू है भी नहीं। तो अगर आपने सभी सोचा था कि Oppo का फ़ोन खरीदोगे या ये फ़ोन कैसा आएगा, मतलब यार A53 के बारे में सिर्फ एक बात बता देना चाहता हूँ यार, कोई मज़ा नहीं आया इस फ़ोन में यार। मतलब कि सीधी बात की जाए तो आपको जो चीज़ मिल रही है ना, जो पैकेज मिल रहा है ना, उसकी कीमत बहुत ज़्यादा है। इवन 10,000 रुपये की कीमत में भी इसको रिकमेंड किया नहीं जा सकता, क्योंकि 10,000 रुपये की कीमत में अगर मैं खासतौर पर स्पेशली Redmi से कंपेयर करूँ, Redmi 9 Prime से, उसमें आपको बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त स्पेसिफिकेशन मिल जाती है। खैर ऑनलाइन ऑफलाइन बहुत ज़्यादा अलग रहता है, ऑनलाइन का मार्केट अलग है, ऑफलाइन का अलग है। लेकिन मैं आप सबसे यही कहूँगा कि अगर ऑफलाइन में भी फ़ोन खरीदना है ना, आपको इससे बेटर फ़ोन्स इस प्राइस में देखने को मिल सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा जांच पड़ताल करने की ज़रूरत है। थोड़े पुराने मॉडल के फ़ोन्स आपको काफ़ी कम कीमत में देखने को मिल सकते हैं अगर कोई ऑफलाइन में भी फ़ोन लेना चाहता है। वैसे तो सजेशन ये होगा कि आप अपने पैसे बचाइए, ऑनलाइन फ़ोन लीजिए और ऑनलाइन में अपने पैसे की बेस्ट वैल्यू फॉर मनी लीजिए।
क्योंकि अगर आपको ऑनलाइन में फ़ोन खरीदना आपको काफ़ी बढ़िया ऑप्शंस देखने को मिल सकते हैं। फिलहाल के लिए देखा जाए तो Oppo A53 एक ओवर प्राइस्ड फ़ोन है, सीरियसली ऑफलाइन के हिसाब से भी ओवर प्राइस्ड फ़ोन है और इसे ऑनलाइन रिलीज़ करना कोई समझदारी भरा फैसला नहीं लगता। इससे बेटर थोड़ा सा मेरे को Nokia का फ़ोन लगा, एटलीस्ट आपको Nokia का ब्रांड और Nokia का जो स्टॉक एंड्रॉइड सॉफ्टवेयर होता है ना, आप उसके लिए चलो मान लो थोड़ा सा आपने ज़्यादा पैसा पे कर दिया, वहाँ पर Nokia 5.3 में आपको थोड़ा अच्छा फ़ोन देखने को मिल सकता है। इसके कंपेरिजन में तो अच्छा फ़ोन है, बाकी जो चाइनीज़ कंपनीज है उसके कंपेरिजन में इतना अच्छा फ़ोन नहीं है, लेकिन सिर्फ ब्रांड वैल्यू स्टॉक एंड्रॉइड के दम पे उस फोन को लिया जा सकता है। खैर देखा है तो Oppo A53 की पूरी कहानी ये हो जाती है। मैं इस फोन को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता, कोई भी इस फोन को रिकमेंड करे उससे दूर भागना और इस फोन को मतलब दूर दूर तक मत देखना। मतलब ये Oppo के फोन दूर से देखो, एंजॉय करो, टेक्नोलॉजी वाइज काफ़ी अच्छी चीज़ आपको देखने को मिलती है उनके काफ़ी अच्छी अच्छी फोन्स में, जो कि उनके महंगे फोन्स होते हैं, जैसे कि Oppo Reno के 10X zoom में आपको कुछ अच्छा देखने को मिला था, Find X2 Pro में कुछ अच्छी चीज़ें देखने को मिली थी। सिर्फ वहाँ देख के एंजॉय करो, बस वेट करो कि कब Oppo से वो टेक्नोलॉजी निकल के oneplus या फिर आपको realme में देखने को मिले, क्योंकि असली मजा है ना आप उस टेक्नोलॉजी का oneplus और realme में ले सकते हो। खैर ये बात हो जाती है, मैं आपको ये बात बता देना चाहता था और फाइनली आपसे कहना चाहता हूँ कि Snapdragon 460 चिपसेट है ना, अगर कोई भी फ़ोन फ्यूचर में आए तो आप ध्यान रखना कि इस प्रोसेसर के साथ जो फ़ोन आए ना उसकी कीमत 10,000 रुपये से ज़्यादा होनी ही नहीं चाहिए। ये मेरा एक फ्रैंक ओपिनियन है इस बारे में। वैसे आप लोगों की चीज़ कैसी लगी ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.